हम महाराष्ट्र का एक बहुत ही फेमस फूड बनाएंगे kat vada, जिसे ussal vada भी कहते हैं। इसके लिए कट अलग से बनता है, फिर vada बनता है और साथ में ऊपर जो है फरसान और प्याज के साथ में पाव के साथ फिर इसको सर्व किया जाता है। बहुत ही डिलीशियस रेसिपी है। चलिए शुरू करते हैं। पहले हम vada बनाएंगे। Vada बनाने के लिए मैंने आलू को पहले से बॉयल करके मैश कर लिया है ताकि काम फटाफट शुरू हो। यहाँ पर लहसुन और हरी मिर्च और अदरक को हमें बिना पानी के मिक्सर जार में क्रश कर लिया है। इस तरीके से देखिए मोटा-मोटा सा क्रश करके रेडी कर लेना है। और अब हम एक पैन में डालेंगे दो टेबल स्पून ऑयल। पहले हम vada बना लेते हैं, उसके बाद में आगे जो है वो हम कट की तैयारी करेंगे। तो तेल में हमने खड़ा धनिया, खड़ा ज़ीरा और हींग डाल दिया है और सात से आठ करी लीफ। अगर करी लीफ ज़्यादा बड़ी है तो तोड़ करके डालिए। उसके बाद में ये हमारा क्रश किया हुआ जिंजर गार्लिक और ग्रीन चिल्ली का जो मिक्सचर है वो हमने डाल दिया है। थोड़ा सा हम इसको तेल में स्टर करेंगे। इसके बाद हम हल्दी डाल देते हैं ताकि हल्दी भी इसके अंदर अच्छे से पक जाए। उसके बाद में हम इसके अंदर ऐड कर देंगे हमारा बॉयल किया हुआ आलू। आलू को बॉयल करते वक्त मैंने इसके अंदर नमक ऐड कर दिया था दोस्तों, इसलिए मैं यहाँ पर नमक नहीं ऐड करूँगी क्योंकि मैंने हमेशा आपको बताया है कि आलू को काटने के बाद ही आप बॉयल करिए इस तरीके की रेसिपी में। हाँ, अगर आप कटलेट वगैरह बना रहे हैं तो फिर आप खड़ा आलू बॉयल करिए, लेकिन ऐसे vade बना रहे हैं या कुछ और किसी चीज़ में आलू में मिला रहे हैं तो फिर काट करके बॉयल करिए, उसके अंदर नमक भी डाल दीजिए। तो यहाँ पर मैंने हरा धनिया डाला है, थोड़ा सा लेमन जूस ऐड करूँगी और इसको मैं कर देती हूँ साइड में। जब ये ठंडा हो जाएगा पूरी तरीके से उसके बाद में मैं vada बनाऊंगी और वह जो है ना vada हमेशा थोड़ा सा फ्लैट बनाती हूँ। तो चलिए हम इसको ठंडा होने देते हैं। यहाँ पर बैटर की तैयारी करेंगे। तो एक कप बेसन को मैंने छान लिया है, बेसन छान लिया है तो इसलिए यहाँ पर गुठलियाँ पड़ने का बिल्कुल भी सवाल नहीं होगा। तो मैंने यहाँ पर नमक डाल दिया, हल्दी डाल दिया और लाल मिर्च पाउडर डाल करके थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इस तरीके से बैटर बनाना है। बेसन में कभी भी एकदम से पानी डाल नहीं डालना चाहिए, अगर एकदम से डाल देंगे तो उसके अंदर ना गुठलियाँ आ जाती हैं। तो यहाँ पर मैंने एक टेबल स्पून डाल दिया है चावल का आटा, जो टोटली ऑप्शनल है। इससे vade थोड़े से क्रिस्पी बनते हैं। मैंने थोड़ा सा हल्दी डाला और पिंच ऑफ मैंने यहाँ पर मतलब चुटकी में लेकर के मैंने यहाँ पर बेकिंग सोडा ऐड कर दिया है। तो अब वापस थोड़ा सा हम यहाँ पर पानी डाल करके घोल रेडी कर लेंगे। हल्दी कम लग रही थी दोस्तों, इसलिए मैंने हल्दी दोबारा ऐड किया है। Vade का जो बैटर है ना वो थिक नहीं होता है ज़्यादा, मैं आपको बाद में दिखाऊंगी। दस मिनट के लिए रेस्ट होने देते हैं। अब हम इस बीच बना लेते हैं अपने कट के लिए वाटन। वाटन यानी कि एक मसाला बनाएंगे। तो यहाँ पर हमने दो से तीन टेबल स्पून ऑयल के अंदर खड़ा धनिया, खड़ा ज़ीरा, खड़ी सौंफ, और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि मैंने खड़ा लहसुन डाला और दो इंच के टुकड़े मैंने यहाँ पर अदरक का डाल दिया। दालचीनी डाल दिया है, काली मिर्च, दो छोटी इलायची और एक ये रही बड़ी इलायची। डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक कर लीजिएगा, वहाँ पर मैंने सारे मसाले दे दिए हैं। सारी रेसिपी वहाँ पर कंप्लीट है। दो से तीन मैंने लौंग डाल दी, एक टेबल स्पून तिल और एक टेबल स्पून पॉपी सीड यानी कि खसखस। इन सारी चीज़ों को थोड़ा सा हम स्टोर कर लेते हैं ताकि अच्छी सी खुशबू आ जाए। अब यहाँ पर एक छोटी सी प्याज को मैंने फ़ाइन चॉप करके ऐड किया है और प्याज को इन मसालों के साथ में इतनी देर हम फ्राई करेंगे कि प्याज जो है का जो कलर है वो थोड़ा सा डार्क ब्राउन हो जाए। आपको यहाँ पर पिंक कलर पे जो है ना प्याज को पीसना नहीं है, थोड़ा सा ब्राउन कलर तक आने का वेट करना है। तो ये बिल्कुल का सही है ये कलर यहाँ पर। तो मैंने डाल दिया यहाँ पर दो से तीन table spoon desiccated coconut. Desiccated coconut अगर आपके पास नहीं है, खड़ा अखा वटा जो सूखा खोपरा है वो अगर है तो वो आप स्लाइस में करके पहले ही तेल में डाल दीजिएगा, ठीक है जी। डेसिकेटेड कोकोनट जल्दी कलर ले लेगा, इसलिए मैंने थोड़ा ला, लास्ट में इसको डाला है। अब यहाँ पर मैंने आधा टमाटर डाल दिया है जो टोटली ऑप्शनल है, आपको अगर नहीं ऐड करना है तो आप बिल्कुल स्किप कर सकते हैं। और मैं अब इसको बस दो हाथ ही चलाऊंगी और मैं फ्लेम को कर दूंगी ऑफ। उसके बाद मैं इसको जो है ना वो ग्राइंड करूंगी ठंडा होने के बाद में। तो हमने ट्रांसफ़र कर लिया इसको एक अलग प्लेट में ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। और हाफ टी स्पून मैंने डाल दिया यहाँ पर कसूरी मेथी। अब दोस्तों यहाँ पर है ये मोठ, जिसको मटकी भी कहते हैं। ये मैंने खुद स्प्राउट किया है, वैसे ये मार्केट में भी स्प्राउट की हुई मिलती है। इसको कैसे स्प्राउट करना है आप हमारा स्प्राउट चने की चाट वाला वीडियो देख लीजिए, ऊपर आई बटन में लिंक है तो आप वहां से ये देख सकते हैं। आप मटकी की जगह पर वटाना भी ऐड कर सकते हैं या फिर वटाना और मटकी दोनों एक साथ में ऐड कर सकते हैं। वैसे महाराष्ट्र में उसके अंदर वटाना भी जाता है, बट मेरे पास वटाना नहीं था। और ये जो हमारा वाटन का मसाला है, ये देखिए हमने इसको ग्राइंड किया है विदाउट वाटर, और ये अभी थोड़ा सा मोटा है इसलिए मैं इसको थोड़ी देर के लिए वापस से जो है ना वो ग्राइंड करूँगी ताकि ये बिल्कुल फाइन पेस्ट के फॉर्म में आ जाए। मैंने इसके अंदर पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं किया था, आप भी मत ऐड करिएगा। अब हमने एक पतीली रख दिया है, पतीली की जो बेस है वो थोड़ा सा मोटी होना चाहिए। अब हमारा बन रहा है यहाँ पर kat, यानी कि इसको रस्सा भी बोलते हैं और इसको तरी भी कहा जाता है। इसके अंदर तेल की क्वांटिटी ज़्यादा रहती है। इसके अंदर मैंने लगभग आधा कप तेल डाला और यहाँ पर ये खड़े मसाले में मैंने डाल दिया है ज़ीरा, सौंफ और मस्टर्ड। और उसके बाद में मैंने थोड़ी सी हींग डाला और एक बड़ी प्याज को डाल करके हम प्याज को फ्राई करेंगे। प्याज को भी यहाँ आपको अच्छा सा कलर लाना है, कोई पिंक या ट्रांसलूशन करने तक नहीं छोड़ना है। प्याज का जब कलर अच्छा आ जाएगा तो बाकी की चीज़ें हम यहाँ पर ऐड करेंगे।
तो चलिए हम प्याज को ये देखिए हमने भून लिया है और अब मैंने डाल दिया इसके अंदर हल्दी। लाल मिर्च जो है ये तीखी वाली नहीं है, ये कश्मीरी लाल मिर्च है। और हमारा बनाया हुआ वाटन जो हमने अभी अभी जस्ट ग्राइंड किया है हमने वो डाल दिया और इसको हम थोड़ी देर के लिए फ्राई करते हैं, उसके बाद में हम बाकी की चीज़ें डालेंगे। दोस्तों ये जो कट बन रहा है यानी रस्सा जो बन रहा है ना, इसकी भुनाई बहुत ही अच्छे से होनी चाहिए। जब इसका फ्लेवर बहुत ही डिलीशियस निकल करके आएगा। मैं पाँच मिनट से इसको बिल्कुल स्लो फ्लेम पर फ्राई कर रही हूँ। अब आप देख सकते हैं कि धीरे धीरे इसने अपना ऑयल रिलीज़ करना शुरू कर दिया है। जब और भी ज़्यादा ऑयल इसका रिलीज़ हो जाएगा, एक बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लग जाएगी, उसके बाद हम इसके अंदर ऐड कर देंगे मोठ। तो ये हमने मोठ ऐड कर दिया है हाफ़ कप। आप यहाँ पर बिल्कुल वटाना भी थोड़ा सा ऐड कर दीजिएगा अगर आपके पास में है तो, क्योंकि कोल्हापुर में वटाने के साथ में ही यहाँ बनता है। यहाँ मुंबई में भी मैंने देखा है कि इसके अंदर वटाना ऐड किया जाता है, बट आपकी चॉइस है, आपको नहीं ऐड करना है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर पानी की क्वांटिटी ज़्यादा रहेगी दोस्तों, क्योंकि जो रस्सा बन रहा है ना ये पतला होता है, ये गाढ़ा नहीं होता है। तो मैंने दो कप पहले डाला और दो कप मैंने अभी डाल दिया है। टोटल चार कप पानी मैंने यहाँ पर ऐड किया है। और हमने यहाँ पर नमक अभी नहीं डाला था, नमक डाल दिया मैंने। एक बॉयल आने का इंतज़ार करते हैं। जैसे इसके अंदर बॉयल आ जाएगा दोस्तों, उसके बाद मैं इसको ढक दूँगी और ढक करके मैं इसको आराम से 20 से 25 मिनट बिल्कुल मध्यम आंच पर इसको हम साइड में पकने देंगे। तो चलिए हम इसको कवर करते हैं और ये पकना शुरू हो गया है। हम कवर करके दूसरी तरफ कर दिया हमने। यहाँ पर हमारा जो बैटर था वड़े का वो बहुत ही अच्छा फूल गया है। इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो मैं आपको स्पून से दिखाऊंगी। ये देखिए स्पून का जो बैक साइड है इसने ऐसे कोट किया। मैंने एक उंगलियां वहाँ पर जो है स्क्रैप किया है तो आपने देखा कि वो उसका बैटर का थिकनेस। और ये रहा हमारा हमारा vada. <laughs> फंबल हो जाता है जी कभी कभी। ऑयल हमने साथ में ही रख दिया था, ऑयल गर्म हो रहा था दूसरी तरफ। अब ये हमने वड़े को धीरे धीरे इसके अंदर डाल देना है। देखिए vada हमारा पूरा अंदर नहीं डूब रहा है क्योंकि मैंने यहाँ पर तेल में थोड़ी सी कंजूसी कर ली है, मैंने तेल नहीं डाला, ध्यान नहीं दिया कि तेल कम था। अगर आपका वड़े के ऊपर तक ऑयल रहेगा तो आपका जो vada है वो ज़्यादा चिकना बनेगा, ठीक है जी, ये यही फ़र्क है। बाकी हमारे इस तेल में भी ये vada बहुत ही अच्छा फ्राई हो जाएगा, लेकिन आपको चिकना vada चाहिए तो आप तेल जो है ना थोड़ा यहाँ पर कढ़ाई में ज़्यादा ऐड कर दीजिएगा, ठीक है। अब हम इसको पलटा देते हैं, एक साइड से ये बहुत ही अच्छा सेट हो चुका है और हम इसको आराम से पलट देंगे और फटाफट से हम जो है इसको सर्व करेंगे। तो सारी चीज़ें हमारी रेडी हैं। हमारा जो कट है यानी रसा है वो भी दूसरी तरफ पक रहा है। और अगर आप चाहते हैं इसके साथ में हरी मिर्च भी सर्व करना तो आप खड़ी हरी मिर्च को हल्का सा स्लिट कर लीजिए और vada फ्राई करने के बाद में उसमें हरी मिर्च आप फ्राई कर सकते हैं। बट मुझे हरी मिर्च नहीं चाहिए दोस्तों, इसलिए मैंने यहाँ पर फ्राई नहीं किया है।
तो चलिए हम फटाफट से vada निकाल लेते हैं अपना और उसके बाद हम आ जाएंगे रस्सा की तरफ। तो रस्सा हमारा बहुत ही देर से पक रहा है। आप कलर देखिए दोस्तों, कितना ज़बरदस्त कलर यहाँ पर पर जो है वो निकल कर के आया है रस्सा के अंदर। अच्छा, एक चीज़ जो मैं आपको आपको लोगों को बोलना भूल गई थी, रेसिपी में मैंने लिख दिया है कि मैंने जब वाटन बनाया था तो उसके अंदर मैंने एक टेबल स्पून जो है ना तीखी लाल मिर्च मैंने डाल दिया था। यहाँ पर मैंने नमक टेस्ट किया, नमक कम लगा है तो मैंने नमक एडजस्ट कर दिया है। अब ये रहा हमारा स्पेशल इस चीज़ का मसाला, जिसकी रेसिपी मैंने नहीं दी है आपको। इसको कांदा लहसुन मसाला बोलते हैं। एक टेबल स्पून मैंने भर करके डाला है। ये मेरा होममेड है, आप बाज़ार से भी गोड़ा मसाला ले सकते हैं दोस्तों। उसकी रेसिपी मैंने यहाँ पर इसलिए एडजस्ट नहीं किया क्योंकि फिर वीडियो बहुत बड़ा हो जाता है, तो मैं कभी उसकी भी रेसिपी ऐड कर दूँगी। हरा धनिया डाल दिया और यहाँ पर हमारा vada फ्राई हो चुका है। अब हमने एक बाउल में निकाल लिया है रसा और अब हम फटाफट से असेंबल करेंगे। आप इसको पाव के साथ भी सर्व कर सकते हैं और बिना पाव के एज it भी आप स्पून से सर्व कर सकते हैं। तो एक प्लेट में यहाँ पर मैंने पाव रख दिया है और अब हम पहले जो रसा है वो हम इस प्लेट में डालेंगे, उसके बाद में इसके ऊपर हम vada रखेंगे और vada के ऊपर जो है वो हम कुछ फरसान डालेंगे और थोड़ी सी प्याज फाइन चॉप की हुई डालेंगे और साइड में रखेंगे हम लेमू। और ये रहा हमारा फरसान। ये उसल मिसल पाव और kat vada के लिए फरसान इजीली अवेलेबल है मार्केट में, आप उनको बोलेंगे तो वो लोग दे देंगे। तो आपको ज़रा भी हेल्पफुल लगी हो हमारी वीडियो, अच्छी लगी हो दोस्तों तो प्लीज़ लाइक करिएगा मेरे एफर्ट के लिए, मेरे अप्रिसिएशन के लिए। और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं, मेरी वीडियो से अंडरस्टैंडिंग हो रही है मेरी बातों से, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा।